नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Suraj और cse lectures by Suraj में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे Round Robin Scheduling एल्गोरिथम के बारे में। हम उसकी Introduction देखेंगे एंड बेसिक फ्लो चार्ट देखेंगे। तो जो Round Robin Scheduling एल्गोरिथम में जो क्राइटेरिया होता है वो होता है टाइम क्वांटम के अकॉर्डिंग, मतलब हर प्रोसेस को कुछ ना कुछ टाइम क्वांटम के लिए एलोकेट किया जाता है सीपीयू, और फिर अब जब उसका टाइम क्वांटम ख़त्म हो जाता है तो उसको सीपीयू से हटा दिया जाता है और दूसरे वा, अगले वाले प्रोसेस को सीपीयू दे दिया जाता है। इसमें एक रेडी क्यू मेंटेन होती है। ओके, इसमें क्या मेंटेन होती है, एक रेडी क्यू मेंटेन होती है। अगर कोई प्रोसेस ख़त्म होके यहाँ पे आता है रेडी क्यू में, मतलब ख़त्म नहीं हो पाता, जैसे अभी एग्जांपल लेता हूँ मैं, जैसे यहाँ पे प्रोसेस है P1 है, P2 है एंड P3 है। रेडी स्टेट पे तीन प्रोसेस हैं, इनका कुछ बर्स्ट टाइम है, इसका थ्री है मान लीजिए एग्जीक्यूशन टाइम है, इसका टू है, ओके, एंड P3 का वन है। तो Round Robin एल्गोरिथम क्या करेगी, सबसे पहले हम्म, सबसे पहले ये प्रोसेस नंबर वन को उठाएगी, ठीक है, P1 को उठाएगी, P1 को उठा के एक प्रोसेस सिलेक्ट करेगी, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। P1 को मान लीजिए उसने सिलेक्ट किया, अब वो चेक करेगी कि उसका बर्स्ट टाइम जो टाइम क्वांटम से छोटा है कि नहीं है, ठीक है, छोटा या ज़्यादा है, ठीक है, मतलब छोटा है या नहीं है, यही लिखा हुआ है, क्या बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम से छोटा है, ये कंपेयर करेगी। तो P1 का बर्स्ट टाइम क्या है आपका, P1 का बर्स्ट टाइम है तीन, और टाइम क्वांटम मान लीजिए मैं लेता हूँ टाइम क्वांटम दो लेके चलता हूँ, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, क्या तीन दिया होगा या चार दिया होगा या एक दिया होगा, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन होगा टाइम क्वांटम। तो यहाँ पे टाइम क्वांटम मैं दो लेके चलता हूँ, ठीक है। तो क्या ये छोटा है, क्या बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम से छोटा है, नहीं, नहीं है ना यहाँ पे, तो नो वाले पे जाएंगे, अगर होता तो यस वाले पे जाते। नो वाले पे जाके मत क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे प्रोसेस को फॉर टाइम क्वांटम, मतलब मैं अब ये जो तीन है इसको कितने टाइम के लिए एग्जीक्यूट करूँगा, इसको दो टाइम के लिए एग्जीक्यूट करूँगा, तो इसका एग्जीक्यूशन कितना बच जाएगा, इसका एग्जीक्यूशन टाइम एक रह जाएगा, ठीक है, P1 का। और P1 execution time एक रह जाएगा इसका, दो टाइम के लिए एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। जब दो टाइम के लिए एग्जीक्यूट होके टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा, इसका टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा जो हमने P1 को दिया था, ठीक है, वो दो टाइम के लिए एग्जीक्यूट हो गया, वो टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा। फिर हम देखेंगे प्रोसेस कंप्लीट कर लिया एग्जीक्यूशन या नहीं किया है। ऑब्वियसली P1 ने नहीं किया है, उसका एक टाइम पीरियड रह गया है, ठीक है, तो वो नो में चल जाएगा और वो वापस रेडी स्टेट पे चला जाएगा, मतलब यहाँ पे आ जाएगा वो P3 के आगे।
यहाँ पे आ जाएगा, रेडी क्यू में आ जाएगा, ठीक है। ऐसी रेडी क्यू की बात करें तो यहाँ पे कौन कौन से थे हमारे, P1 थे, P2 थे, P3 थे। P1 P1 को CPU allocate हो गया था, उसने दो दो टाइम पीरियड एग्जीक्यूट कर लिया था, एक टाइम पीरियड बचा था उसका, तो ये P1 वापस कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एग्जीक्यूट होने के बाद, जितने जितने नंबर ऑफ प्रोसेस रहेंगे उनके बाद आ जाएगा, ठीक है, रेडी क्यू में। अब P2 के अब P2 की बारी है, अब P2 को देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे भी P2 को सिलेक्ट किया, P2 को कंपेयर किया, P2 का बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम के साथ कंपेयर किया, P2 का बर्स्ट टाइम कितना है दो और टाइम क्वांटम कितना है दो, ठीक है, दो टाइम के लिए एग्जीक्यूट करेंगे। फिर ये यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देगा प्रोसेस को, ठीक है। ये कंडी, कंडीशन तो फॉल्स हो गई, ठीक है, तो मतलब ये छोटा नहीं है, ठीक है, बराबर है, बराबर की हमें कोई कंडीशन दी नहीं है, ये बस ये देखेगा कि क्या बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम से छोटा है, नहीं है, तो नो पे जाएगा, एग्जीक्यूट करेगा टाइम क्वांटम के लिए प्रोसेस को, ठीक है, और टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा उसका, फिर P2 का टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा, और फिर क्या होगा, ये नो पे जाके, हाँ ये टाइम क्वांटम एक्सपायर हो जाएगा, तो ये यहाँ पे देखेगा प्रोसेस, जो प्रोसेस है P2 ने कंप्लीट कर लिया एग्जीक्यूशन, हाँ कर लिया है, तो ये यस पे जाके उसको टर्मिनेट कर देगा, तो यहाँ से P2 आपका टर्मिनेट पे पहुँच जाएगा। ओके, ये P2 आपका टर्मिनेट हो जाएगा यहाँ पे। अब P3 की बारी आई, P3 को लेगा प्रोसेस, P3 को लेगा, सिलेक्ट करेगा, ठीक है, P3 को सिलेक्ट किया, अब उसको देखेगा, इस, इसका बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम से कम कंपेयर करेगा, P3 का बर्स्ट टाइम क्या है वन है, और टाइम क्वांटम कितना है दो है, तो यस ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो एग्जीक्यूट कर देगा प्रोसेस को जितना उसका बर्स्ट टाइम है, मतलब एक टाइम पीरियड के लिए ये P3 को एग्जीक्यूट कर देगा और प्रोसेस कंप्लीट होके P3 भी आपका टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसी P1 को लेगा, फिर ये लास्ट में P1 बचा है ना, इसको लेगा, उसको सिलेक्ट करेगा, अब उसको चेक करेगा P1 का क्या था, एक बचा हुआ था, टाइम क्वांटम से ये P1 का भी ज़्यादा है, ठीक है, मतलब बर्स्ट टाइम बर्स्ट टाइम कम है टाइम क्वांटम के अकॉर्डिंग, ठीक है, बर्स्ट टाइम टाइम क्वांटम से छोटा है, ओके, तो फिर ये यस पे जाएगा, एग्जीक्यूट करेगा प्रोसेस को बर्स्ट टाइम के लिए, ठीक है, ये P1 भी आपका फिर से एक एक टाइम पीरियड के लिए एग्जीक्यूट होगा और P1 आपका यहाँ पे टर्मिनेट हो जाएगा कंप्लीट होके। ओके फ्रेंड, तो ये समझ आया आपको, ये किसके लिए था आपका P1 के लिए, ये किसके लिए था P2 के लिए, ये किसके लिए था P3 के लिए, ये किसके लिए था P1 के लिए। तो ये आपको फ्लो चार्ट समझ आ गया होगा आई थिंक कि क्या क्या कैसे कैसे करेगा। ठीक है, सबसे पहले रेडी स्टेट पे बहुत सारे प्रोसेस होंगे और जो ये टाइम क्वांटम, इसको हम टाइम स्लाइस भी बोलते हैं, जो ये टाइम क्वांटम है आपका, इसको हम टाइम स्लाइस भी बोलते हैं, टाइम क्वांटम बोलते हैं या टाइम स्लाइस बोलते हैं इस वाले को। ठीक है, कई कई जगह टाइम स्लाइस भी बोलते हैं। तो Round Robin Scheduling में सी बस यही मेन कंसेप्ट है कि बारी बारी सीपीयू मिलेगा, पहले P1 को मिलेगा कुछ टाइम के लिए, ठीक है। अगर उस टाइम पीरियड में P1 ने एग्जीक्यूशन, यहाँ पे कर देता हूँ, बारी बारी मिलेगा, जैसे P1 है, P2 है, P3 है, बारी बारी मिलेगा। पहले P1 को मिलेगा, अगर उस टाइम पीरियड में उसने एग्जीक्यूशन ख़त्म कर ली तो टर्मिनेट हो जाएगा, अगर नहीं कर पाया उस टाइम पीरियड में एग्जीक्यूशन ख़त्म, जितना अगर कुछ बच गया तो वो रेडी क्यू में आगे आ जाएगा। ऐसी अगर P2, P2 ने अगर उस टाइम पीरियड के लिए जितना टाइम पीरियड दिया उसमें एग्जीक्यूशन ख़त्म कर ली तो टर्मिनेट हो जाएगा। अगर ये भी नहीं कर पाया P2 तो वो भी आगे आ जाएगा यहाँ पे। सेम ऐसी P3, ये मैं अलग ले रहा हूँ, कहीं आप ये मत समझिएगा कि इसी को बता रहा हूँ मैं, ये डिफरेंट है, थोड़ा डिफरेंट तरीके से बता रहा हूँ मैं। ऐसी अगर P3 की बात करें, अगर उसने भी एग्जीक्यूशन उस टाइम क्वांटम ने अपनी एग्जीक्यूशन ख़त्म कर ली तो टर्मिनेट हो जाएगा, वरना ये भी ये आगे आ जाएगा P3 में। अब फिर P1 को एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूट करेंगे, उस टाइम पीरियड में अगर उसने एग्जीक्यूशन ख़त्म कर ली तो टर्मिनेट हो जाएगा। सेम ऐसी P2, ठीक है, सेम ऐसी P3। तो ये हम अभी आगे देखेंगे एग्जाम्पल में, आपको ज़्यादा क्लियर समझ आएगा। अभी के लिए बस आपको इतना समझाना चाहता था कि मैं ये क्या होते हैं, ठीक है। होप आपको ये फ्लो चार्ट समझ में आ गया होगा। अभी हम आगे एग्जाम्पल लेंगे तो उसमें आपको और ज़्यादा क्लियर समझ आएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं एग्जाम्पल की ओर। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।